तो साथियों नमस्कार, जय हिंद। रिटायरमेंट के मास्टर प्लान वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इससे पहले भी आपने रिटायरमेंट मास्टर प्लान के वीडियोस देखे हैं और ढेर सारा प्यार दिया हुआ है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम investment को लेकर, आपके पैसों को लेकर कोई भी बात नहीं करने वाले हैं, क्योंकि हमने एक investment प्लेलिस्ट दिया है जिसमें 120 से ज़्यादा वीडियो investment के बारे में आपको बताए हैं। कई प्रकार के investment और बिजनेस आइडिया उसमें दिए हैं जो कि पूरी तरह से एक डिफेंस पर्सनल, एक फौजी आदमी की लाइफ को, उनकी चैलेंजेस को ध्यान में रख के बनाए गए हैं और हजारों फौजी भाइयों ने उसका फायदा उठाया है। आपने अभी तक नहीं देखा है तो ऊपर लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा, आपको 120 से ज़्यादा वीडियोस यहाँ पर मिलेंगे जहाँ से आप अपनी आर्थिक उन्नति कर सकते हैं। किसी भी डिफेंस पर्सनल के लिए रिटायरमेंट के बाद में resettlement होना एक बहुत बड़ी चैलेंज होती है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम तीन ऐसी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो किसी भी फौजी भाई के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। और डेफिनेटली अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और ये तीन चीज़ों को समझते हैं तो रिटायरमेंट के बाद में आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। सबसे पहला पॉइंट है एजुकेशन। जी हाँ, अगर आप रिटायरमेंट के फेस में हो, ऑन सर्विस हो या अभी ताज़ा ताज़ा रिटायर्ड हुए हो, तो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी वो चीज़ है एजुकेशन। अगर आपको अच्छे से resettlement होना है और आपको अपनी अगली लाइफ में, सेकंड करियर में सक्सेस होना है तो एजुकेशन मस्ट बी रिक्वायर्ड। जी हाँ, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा ये होता है कि अगर एजुकेशन हम ले तो आखिर कितना ले और कौन सा ले। तो देखिए, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। आपका जो सिविल क्वालिफिकेशन है उसमें आपने मिनिमम ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेना चाहिए। हमारे कई सारे फौजी भाई ऐसे हैं जो कि आर्मी ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट के ऊपर डिपेंड रहते हैं। आर्मी में जब आप रिटायर्ड होते हैं तो आपको लास्ट में एक ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट दिया जाता है। इसके भरोसे हमारे कई सारे फौजी भाई रहते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट आपको हर जगह पे काम नहीं देगा। इसके लिए भी हमने एक डिटेल वीडियो बना रखा है, अभी ऊपर लिंक आएगा, उसको देखिएगा और समझिएगा कि आपको ये ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट कहां कहां पर काम आ सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप सिविल से अपना कम से कम ग्रेजुएट क्वालिफाइड हो जाइए। यहाँ पर एक बात, ग्रेजुएशन कंप्लीट करने से ये ज़रूरी नहीं है कि आपको 100% सिविल जॉब मिल ही जाएगी। दोस्तों, जितने भी हमारे फौजी में रिटायरमेंट लेते हैं उसमें से मुश्किल से 15% एक सर्विसमैन को गवर्नमेंट जॉब मिल पाती है। तो मैं आपको यहाँ पर सलाह दूंगा कि आपने प्रोफेशनल कोर्सेज करने चाहिए जो कि सिविल में जाने के बाद में आपको स्टेबल होने का एक सबसे बड़ा चांसेस देता है। अगर आप प्रोफेशनल कोर्सेज करते हैं तो सिविल में देखिए, इंडस्ट्री सेक्टर में कई सारे ऐसे सेक्टर है, कई सारे फील्ड है जहां पर डिफेंस पर्सनल की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। जैसे एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट हो गया, फायर एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट हो गया, सिक्योरिटी डिपार्टमेंट हो गया, अकाउंट डिपार्टमेंट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, ऐसे कई सारे डिपार्टमेंट है। तो आपने इससे रिलेटेड कोर्सेज कर लेने चाहिए।
पहले भी हमने कोर्सेज के बारे में कई सारे वीडियोस बनाए हैं और उसको लेकर के हमारे हजारों फौजी भाइयों ने इंटरेस्ट लिया है, उन्होंने कोर्स क्वालिफाइड किए हैं और अपने फ्यूचर को बेटर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपने अभी तक ये वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर उन वीडियोस को देखिएगा। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे रहा हूँ, इस लिंक पर जाइए, यहाँ पर आपको सारे प्रोफेशनल कोर्सेज मिल जाएंगे जो कि सिर्फ डिफेंस पर्सनल के लिए है। सिविलियन को यह कोर्स प्रोवाइड नहीं किए जा रहे और एक रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट के द्वारा कराए जा रहे हैं और आपको एक वेरीफाइड सर्टिफिकेट भी मिलेगा। तो ये सारे कोर्सेज आपको कर लेने चाहिए समय रहते ही, ताकि आपको फ्यूचर में जाके अपने resettlement के लिए ज़्यादा दौड़ भाग ना करनी पड़े, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में हर एक डिफेंस पर्सनल फाइट नहीं कर सकता है। तो ये रहा पहला टॉपिक कि आपको क्या एजुकेशन लेना चाहिए, कितना लेना चाहिए और कौन सा लेना चाहिए। दूसरा टॉपिक है safe one medical category and exemplary character certificate. जी हाँ दोस्तों, हम में से कई सारे फौजी भाई ऐसे होते हैं जो कि फौज की सर्विस के दौरान ही लो मेडिकल कैटेगरी हो जाते हैं और कई सारे हमारे फौजी भाई ऐसे होते हैं जिनके कैरेक्टर में प्रॉब्लम होती है, एग्जाम्पलरी कैरेक्टर नहीं होता है। तो इन दोनों चीज़ों की वैल्यूएशन सिविल में क्या है वो मैं बताना चाह रहा हूँ। देखिए, अगर कोई defence personnel low medical category हो जाता है तो मैं ये नहीं कहता हूं कि सिविल में उनके लिए सारे रास्ते बंद हो गए हैं, लेकिन कई सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जहां पर आपसे सेफ वन मेडिकल कैटेगरी मांगी जाएगी और आपका एग्जाम्पलरी कैरेक्टर भी मांगा जाएगा। तो यहां पर एक हम बहुत बड़ी चूक कर देते हैं। अगर आपको सिविल में जाके दूसरा जॉब करने की इच्छा है, दोबारा से नौकरी में लगने की इच्छा है, तो मैं आपको यही सलाह देता हूं कि आप अपनी सेफ वन मेडिकल कैटेगरी लेकर जाइए और एग्जाम्पलरी कैरेक्टर लेकर जाइए, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिल पाएगी और आप आसानी से सेटल हो पाएंगे। अगर आपको सिविल में जाके कोई दूसरी जॉब नहीं करनी है, अपना बिजनेस करना है, अपने आप को डेवलप करना है और अपना खुद के मालिक बन के जीना है, तब तो आपको इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। और जहां तक बिजनेस की बात है तो investment वाले प्लेस लिस्ट में हमने कई सारे बिजनेस आइडिया दिखाए हैं, लाइव टूर करके दिखाए हैं, जो कि फौजी भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल है। तो आप उन्हें भी देख लीजिएगा ताकि आपको पता चले कि सिविल की दुनिया में क्या चल रहा है और आपके लिए कहां कहां पर मौका मिल रहा है जहां पर आप अपने मालिक बन के जी सकते हो। यूट्यूब पर एकमात्र Sainik Mantra ऐसी चैनल है जो कि फौजी भाइयों के लिए ऐसे कंटेंट लाती है जहां से फौजी भाइयों की आर्थिक उन्नति हो सके। तीसरा टॉपिक है resettlement लोकेशन। जी हाँ, ये काफ़ी समझदारी की बात है। देखिए, एक डिफेंस पर्सनल 15 साल, 20 साल, 22 साल, 25 साल तक अपना जीवन, अपना योगदान सेना के लिए देता है, देश के लिए देता है। लेकिन रिटायरमेंट के बाद में सरकार की तरफ से उनको दो सबसे बड़ी फैसिलिटी मिलती है। एक है आपकी हॉस्पिटैलिटी यानी कि मेडिकल फैसिलिटी और एक है कैंटीन फैसिलिटी। जब आप रिटायरमेंट हो जाते हैं तो आपकी तनख्वाह में तकरीबन 50% की कटौती हो जाती है जब आप pension आ जाते हैं।
तो ऐसे में अगर आपके आसपास में जहां पर आप रीसेटल हो रहे हो वहां पर ये दोनों सुविधा हो तो बहुत अच्छा होगा। जब आप रिटायरमेंट होते हो तो आपकी खुद की भी उम्र बढ़ रही है, आपकी फैमिली की भी उम्र बढ़ रही है, आपके माता पिता है उनकी भी एज बढ़ रही है, तो कई प्रकार की बीमारियां आ जाती है, कई प्रकार की मेडिकल प्रॉब्लम्स आ जाती है और उसका इलाज करने के लिए अगर आप सिविल में जाएंगे तो आपको बहुत सारा खर्चा उठाना पड़ेगा। चार चार पाँच पाँच छः छः लाख के ऑपरेशन आजकल नॉर्मल हो चुके हैं और नॉर्मल छोटी मोटी बीमारियों के लिए भी अगर आप किसी डॉक्टर की विजिट लेने जाते हैं तो आपको पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का खर्चा नॉर्मल हो जाता है। लेकिन अगर आप ऐसे लोकेशन में हो जहां पर फौज की मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध है, ई सी एस एच पॉलीक्लिनिक उपलब्ध है, तो आप ये बड़े अमाउंट को आप बचा सकते हैं जो कि आपको फौज की एक फैसिलिटी के रूप में मिला है। दूसरा, जब आप तीस हज़ार का pension ले रहे हो मंथली और महीने के सामान में आपको पाँच छः हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा खर्चा आ रहा है तो वो आपके लिए एक बहुत बड़ा खर्चा हो जाता है। अगर आपके आसपास में सीएसडी कैंटीन फैसिलिटी उपलब्ध है और आप उसका पूरा फ़ायदा उठा पा रहे हो तो महीने की चार से पाँच हज़ार रुपये की बचत आप एक्स्ट्रा कर लेते हो, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एक पेंशनर के लिए। तो ये दोनों चीज़ आपने ध्यान रखनी है। और अगर आप प्रोफेशनल कोर्सेज करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया है और यहाँ स्क्रीन पर भी एक व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा है, उस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, तो आपको डायरेक्टली हेल्प मिल जाएगी जिससे कि आप अपने भविष्य को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा हमेशा ये प्रयास होता है कि फौजी भाइयों की लाइफ को कैसे डेवलपमेंट किया जाए और यहाँ पर हम जो भी चीज़ें बताते हैं वो हज़ारों फौजी भाइयों के एक्सपीरियंस का एक निचोड़ होता है। तो आपको हमारी मेहनत कैसी लग रही है वीडियो को लाइक करके ज़रूर बताइएगा। कोई भी क्वेरी है तो कमेंट्स करके आप हमें पूछ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने सभी भाइयों के साथ शेयर कीजिएगा। अभी एंड स्क्रीन में जो आपको चार वीडियो दिखाई दे रहे हैं उसमें सबसे पहला वीडियो उन कोर्सेज के बारे में है जो कि आपको कर लेने चाहिए। दूसरा वीडियो एक बिजनेस के बारे में है जो कि आपके डेवलपमेंट के लिए आगे जाकर काम आ सकता है। तीसरा वीडियो आपका pension calculation का है जो कि आपको देखना चाहिए। और चौथे वीडियो में यहाँ पर हमने investment प्लेलिस्ट दिया है जहाँ पर आपके लिए 120 से ज़्यादा investment रिगार्डिंग वीडियोस आपको मिलेंगे, वो आप।